अब आईए हम बात करते हैं 12 राशियों की बारे में कि 12 राशियां कि क्या इस्तिती है आज कौन विदेश जाएगा किसको धनलाब होगा किसकी प्रकति होगी किसके घर में किलकारी गुजेगी किसके घर में सानाई बजेगी किसके घर में सुभा और मांगली कारे होगा कौन प्रपर्टि खरीदेखा कौन ऺनाओं काँने लिखेगा किसको प्रिंटिंग स्केचिंग से धन-मिलेगे सारी बाते बताऊंगा किसको लल्ट्य कला के चतर में आगे जाना है किस अंक्य के प्रयोग करने साब का भागोदे होगा किस रंग के प्रयोग करने सापको आपार सफलता मिलेगी सौधानी क्या वढ़ते हैं इस शुरुबात करते हैं मेश राशिशे जो मेश राशिशा ले जातक है आज आपको बड़ा गुस्सा आसकता कारी होने का प्रवल यूग बंड़ा है नए मेहमान के आगमन से परिवार में खुशियों का महाल रहेगा नए बैपार कर सकते हैं खास तोर से जो भी दार थी उनके लिए कालखंड बहुत अच्छा चल रहा है परिवारी की स्थी अच्छी होगी माता-पिता का सुक मिलेगा पत्नी के स्वास में सुधार होगा पत्नी को नोक्रे मिल सकती है आज आपके अध्यात्मिक प्रगति होगी सौधानी के अबरत्नी है एक आगर होकर करके अपने कर्म चत्र में लग जाई है आज आपको बड़ी सफलता आपकी राह देख रही है उपाय क्या करना है भगवा कारशी के जातक है आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है परिशितियां अनकूल है आपको लगेगा कि जीवन समाने चल रहा है लेकिन दोपार के बाद एक्स्ट्राइनरी होते हुए दिख रहा है जो भी आपने सोचा हुआ है जो प्लान किया कार्याप का संपन्न चुनोतियों का सामना करना पड़ सकता है परिवार में बैचारिक मत्वेत किस्टिती रहेगी माता पेसा से बाद विबाद हो सकता है पत्नी की हेल्थ को ले करके चिंता हो सकती बच्चों की टेरिटरी में दखल अंदाजी न करें उन पर पैनी नजर रखें सौधानी के अ मिथूराशी की जो मिथूराशी के जाट कहныं आज आप के परिवार के साथ कहीं बाहर गोमने जा सकते हैं परिवार में वैस्ततार रहेगी परिवार को दो Hä आ गया स्वस्टा मेरे पार में शाउध में आर्थिक लाप की सथी मजबूत होरी इस romantic कर सकते परिवार मेंवर मंगली का क्रिफ होने का योग बन रहा है कई निदर में वहानखरी सकतें किальным प्रभल योगस माता-पीटा की बात को सुने किसी की बाहकावे में ना हमें सौधानी के अपरतनी पॉजिटिव सोचे निगेटिव नसोचे उपाई क्या करना है हर आचारा गाय को खिला में सूभांके 6 सुभांके 6 ग्रीन लक मीटर 8 हरी कृष्णा बात करते हैं करकराशी की जो करकराशी की जातक है आज का दिन आपके बेहतरीन है अपने समय का सुधिव प्योग करिए मन पर नियांतरा लखिए काग्र हो करके अपने कर्व छित्मा लग जाएगे बड़ी सा फलता आपका इंतिजार कर रही है आज आप यह आतरा पर जा सकते हैं तिर्थाटन हो सकता है देशाटन हो सकता है नये तरके कारे कर सकते हैं नयालेक में अगर कोई भी वाद दिवाए सा तो पक्ष में आपका विजय मिलेगी अगर आप बैपार करना चाए तो उसे लाव मिलेगा बैऊशाय नयाग खोल सकते हैं आएके नए सांसनों में बिद्दी होगी परिवार में मान समान बढ़ेगा आज आप कोई ब लगाने की जुरुत है आलशा का परित्याग करिए उपाय क्या करना लाल वस्त्रदान करें जुरुत मंद को भोजन कराईए गाय को रोटी गुड़ किलाना न भूलिए बात करते हैं शिंग राशी की जो शिंग राशी की जातक है जबकि वैपारी किस्ति बहुत अच्छी होगी नए प्रकार के वैपार करने का आउसर मिलेगा प्रापल्टी त्याद में अगर पूजी निवेस करते हैं ता आपके लिए अच्छा रहेगा माइन से रियल अगर आपका कोई भी नियाले में बाद विया चल रहा होगा तो उसमें आपको बीज़े स्री मिलेगी परिशानी आपकी दूर होगी आज कोई अच्छा समाचार मिल सकता है परिवार में नियाकार होगा आपका समय काफी अच्छा चल रहा है आलशे का परताक करिए और कन्यराशी की जो कन्यराशी की जातक है आज आपको लेक्थन और साहित के चैत्र से धन मिलेगा से शेयर ट्रेडिंग में धन मिलेगा मान सम्मान प्राप्त होते हुए दिख रहा है जमी जैदात के कारियों से लाप मिलेगा अगर खरित परोक्त करते हैं नए तरह के कारियों में ट्रेडिंग करते हैं उसे लाप मिलेगा आज आपकी संताने बहुत अच्छी करेंगी और संता मामलों में आज आपको काफी लाव मिलेगा सौधानी के अपरतिया अपनी उर्जा का सही दिसा में प्रयोक करना च्छा रहेगा निगेटिव सोच से बचें उपाय क्या करना भगवान स्री गड़ेश की मंत्रों का जब करिए और मोदक भगवान गड़ेश को अर्पित करिए सुभंके 6 सुभंके 7 लग मीटर 8 हरे कृष्णा बात करते हैं तुला राशी की जो तुला राशी की जातक है आज आपकी जो भी महतों कांचाएं पूर्ण होगे कारूएं प्रगत होगी मान संबान में बढ़ोतरी होगी रोजी रोजगार के चेतर से बड़े पैमाने पर द्धन लाब होती हुए दिख रहा है आयात ने रियात का योग बन रहा है परिवार में सुभर मांगले का रहोने से बन परसंद रहेगा थोड़ी सी अचानक चिंता हो सकती है आज आपको अचानक धन लाब होते हुए भी दिख रहा है जिसे माली आलसो द्री लोगी जो धन आपने किशु को दिया हुए जो धन मिल ले रहा है वो धन रिकबरी होते हुए दिख रहा है मित्रों का सहयोग मिलेगा पत्नी का सहयोग मिलेगा पत्नी को नोकरी मिल सकते पत्नी की हेल्थ में जबर्दस सुधार आएगा सौधानी के अबरत नहीं है आत्म सम्मान को लेकर करके चिंतित नहों उपाय क्या करना मातालश्मी जी की अराधना करिए ओम हिरिंग स्रिम क्लिम महालक्ष्मी मंग्रिहे आगज आगज इस मंत्र का कमल गट्टे के माले से आप जब करिए आप देखेंगा आपके घर में लक्ष्मी की वर्सा होगी सुबंके दोशुब्रेंग ये चारो तरफ से दनलाब होगा परिवार में सुभ और मांगली कार होने से मनपरशन रहेगा भाई बहनों का सुख में लेगा भाई बहन आपकी मदद करेंगे नए इंड़स्ट्री लगा सकते हैं खिलाडियों के लिए समय बहुत अच्छा है प्रापल्टी ता खरिज सक और बच्चों के टेरेट्री में दखल अंदाजी ना करें परिवारे की सिती अच्छी होगी परिवार में बाद बाद करने से बच्चें जो बात आपको खराब लगती है उस तरह का बैवार दूसरों के साथ ना करिए शौधानी के अपरतने गुस्षे पनियंत्रा लखें उपाय क्या करने गरीबों को भोजन कराइए बंदरों को भुना वचना और गुड़ खिलाइए सुबंके आठ सुबरंगे केसरिया लक्मिटर आठ हरे कृष्णा बात करतें धनुराशी की जो धनुराशी की जातक है आज आपको गुस्षा बहुत आएगा अपने में आपके लिए अनकूल चल रहा है और थी परया सार्थक होगा बयापार से लाब होगा बयापारी किसी जोटी मुझाज़ किसटनी मजबूत के ओवरेटिंग करने से बच्चें सौधानी के अबरत ने स्वास पर विश्यज ध्यान देने की आवश्यक्ता है उपाय क्या करना है भगवान भूले नाथ के अराद ना करिए और भगवान विश्णु जी की मंत्रों का जब करिए पीले रंग का वस्त रदान करिए सुभां कोई भी नियर्णे ने नहीं आपको भारी नकसान हो सकता है अपने माता पिता की बात को सुने पतनी की बात को सुने बाद यदंबाद न करें नए प्रकार के बैपार खोलने के आऊसर मिलेंगे सुभ और मांगले कारे होने का यूग बन रहा है भूम बhone जमीन जायदा कई का औसर मिलेगा रोग और संत्र परास्त होंगे आज आपको नहीं तरह के कारियों से धनलाब मिलेगा परिवारी किस्थी अच्छी होगी बच्चों से थोड़ा सा मन मुटाव हो सकता है पतनी से थोड़ा बात विवाद किस्थी बनी रहेगी और कोई अज्याद बेक्ति आज आमनी कलर लक्मीटर आठ हरे कृष्णा बात करते कुम राशी की जो कुम राशी की जातक हैं आज कर दिन आपके लिए बहुत अच्छा है सुबह कारे होने का योग बन रहा है कुछ सुबह समाचार मिल सकता है भाई बहुनों के लिए से में बहुत अच्छा है रोजी के फिल्ड में उनको काफी लाप मिलेगा जड़ी आप मेडिकल के फिल्ड में इंजिरिन के फिल्ड में या बाय टेक्नोलिक्स विद अगर विदेश चाके पढ़ना चाहते तो उसके लिए समय आपका अच्छा है खिलाडियों के लिए खेल के च्छतर में केरियर बनेगा आज आपको बड़ा नाम मिलेगा और खेल के वज़ा से आज आपको सरकार में कोई उचपत प्राप्ति का भी योग बन रहा है परिवारी की स्थिती बहुत अच्छी होगी माता पिता का सुख मिलेगा बच्चों के टेरिटरी में दखला अंदाची नकर उपा पहरी करें और काला कंबल दान करें सुभंके आर्ट सुभरंगे पिंक लख मीटर रहे आर्ट हरी कृष्णा बात करते हैं तिम राजशी मीन की जो मीन राजशी की जातक है आज कर दिन आपके लिए बहुत अच्छा है आपको ध्यान रखना है कि सनी की साड़े साथी में चल रहे आलस में भरबात ना करें समय अन गुलता ले हुए भाग आपका साथ दे रहा है आप जितना भी मेहनत करेंगे उससे जादे धन लाफ मिलेगा तो खुब मेहनत करिए और जिससे आपकी प्रगत ही हो आज आप पांडित कर में रुची बढ़ेगी मंदिर इतायत का निर्मा समय का सुद्व प्योग करिए आलस में अपना समय नष्ट न करिए उपाय क्या करना है जरुत मंदों को वस्त्रदान करें सुभंके तीन सुभंगे पीला लक मिटर है नौ हरे कृष्णा अब आईए हम बात करते हैं गुरू के नुस्खे की आज हम आपको बताएंगे कि आ सूरी ग्रह है वो इसके स्वामी होते हैं सूरी को कहते हैं कि प्रकृति का आत्मा है सूरी के मजबूत होने से व्यक्ति आगे बढ़ता है उसकी प्रकत होती है चतोर्दिक विकास होता है व्यक्ति के अंदर निड़े लेने की चमता होती है ज़िए आपकी कुर्णी में सू हो ताप की हड़ी कमजोर हो जाती है आंख खराब होता है लीबर किड्नी की परिशानी हो जाती है कई प्रकार की बीमारी आपको घिर लेती है तो सुरिग्रह को मजबूत करने के लिए आप क्या करें कि सुरी की आराधना करिए ताज हम आपको छोटे-छोटे तीन-चार रु आएंगे अगर वो करते हैं ताप के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा जिदि किसी जातक की साधी नहीं हो रहे है परिशान है ताप क्या करें कि 21 रविवार ब्रत रहे है और नमक न खाये सुर्यास्त के पहले आप क्या करें कि हलुआ और पूरी खाये और ओम गिरड़ी प्रतेक रविवार के दिन वो आदित तिहरते स्ट्रोतर का पाठ करें लाल गाय को अपने हाँ से रोटी घूर खिलावे और प्रतेक रविवार के दिन जैसे उटता है तो माता पिता का चरण असपर्स करें और कोई भी पृतोगी पर एक्सा देने जा रहा है तो लाल कि संदान सुख आपको मिलेगा तेश तरीके से आपको मैंने छोटे-छोटे उपाय बता अगरे करते हैं ता आपके लिए काफी अच्छा रहेगा भागी गुरु कायरकरम में बस आज इतना ही फिर हम आप से कालिसिस में इसी वक्त मिलेंगे तब तक के लिए मुझे दीजी इजाजत आप देखते रेटनिव्जी स्टेट उत्तर प्रदेश उत्राकंट नमस्कार